जय Shri Krishna. Welcome to Heavenladder. आपके मन में आता होगा कि जितना आप अपने पर्सन को लव करते हो, पसंद करते हो, क्या वो भी वही फीलिंग्स आपके टूवर्ड्स रखते हैं? तो आज थ्रू द reading हम उनकी म्यूचुअल फीलिंग्स आपकी तरफ देखेंगे, चाहे आप नो कॉन्टैक्ट में हो या अगर आपकी आपके पर्सन से बात हो भी रही हो तब भी ये reading आपके लिए है। सबसे पहले मैं कार्ड निकालूंगी आपके लिए कि आप अपने पर्सन को लेकर कैसी सोच रखते हो, कैसे फीलिंग्स रखते हो। तो without wasting time let's start. मैं जब तक कार्ड शफल करने लगी हूँ, आप अपने पर्सन का नाम रिसाइट कीजिए, उन्हें इमेजिन कीजिए। ये एक जनरल reading है और टाइमलेस reading है। जब भी ये वीडियो आपके सामने आएगी उस समय की मानी जाएगी। Magician, king of water, nine of fire, nine of water in reverse. Okay मेरे व्यूअर्स, सबसे पहले मैं आपकी बात कर रही हूँ। इतना मैं कह सकती हूँ, राइट नाउ आप ये बात मान के चल रहे हो कि इस पर्सन ने आपको आपके इमोशन के साथ इंट्रोड्यूस कराया है, जो आपने पहले किसी के लिए महसूस नहीं किया, आप इस पर्सन के लिए महसूस कर रहे हो, जो शायद आपको किल कर रहा है। चाहे आपके कोई भी रिलेशन पहले रहे होंगे, जितना इम्पैक्ट इस पर्सन ने आपकी लाइफ पर और आपके दिल पर मारा है, आज तक आपने ऐसा फील नहीं किया, वेदर चाहे आप मेल हो या फीमेल हो। सेकंड, आप अपने आप को इम्परफेक्ट मानते हो। आपको ये लगता है कि मैं इतना इम्परफेक्ट हूँ या मैं परफेक्ट नहीं हूँ, जिसकी वजह से आप अपने अंदर इतना कॉन्फिडेंस फील नहीं करते और आपको हमेशा डर लगा रहता है कि ये पर्सन मुझे कभी भी छोड़कर जा सकता है। तो ये प्रॉब्लम है। आपको लगता है कि ये पर्सन क्या मुझे मेरी कमियों के साथ एक्सेप्ट करेगा या करेगी, तो आप अपने आप पर डाउट कर रहे हो। आपके लिए जो ये सेपरेशन है, जो आप नो कॉन्टैक्ट में हो और जो आपकी आपके पर्सन से बात नहीं हो पा रही, ये आपको किल कर रहा है, मार रहा है। आप डेस्परेटली अपने पर्सन से बात करना चाहते हो किसी भी कीमत पर। शायद अगर आपको झुकना भी पड़े आप उसके लिए भी तैयार हो। जो मैं ये महसूस कर पा रही हूँ और जो मुझे मैसेजेस मिल रहे हैं। एक बात और बता दूं, आपने अपने नेचर में काफी बदलाव लाया है और आप अभी भी ला रहे हो। आप काफी ज्यादा बेंड डाउन हुए हो इस पर्सन के लिए, जो आज तक आप किसी के लिए नहीं हुए। मैं यहाँ देख पा रही हूँ आपने अपने अंदर इतने बदलाव कर दिए हैं, अपने तरीकों में इतना बदलाव लाए हैं कि आप खुद को ही पहचान नहीं पा रहे। आपको लगता है कि इस पर्सन के लिए आपने कितना कुछ कर दिया है जो शायद आपने आज तक किसी के लिए नहीं किया। तो मैं आपको एक बात बता दूं, आप पूरी तरह से स्क्वीज हुए पड़े हो और इस पर्सन में स्टक हुए पड़े हो। अगर ये चीज आप पर रेजोनेट हो रही है तो definitely this reading for you. आगे बढ़ते हैं, अब देखते हैं आपके पर्सन की फीलिंग्स टूवर्ड्स यू। मैं कार्ड शफल करने लगी हूँ आपके पर्सन की फीलिंग्स पता लगाने के लिए कि वो म्यूचुअल फीलिंग्स आपके टूवर्ड्स रखते हैं या नहीं रखते हैं, जैसी आप फीलिंग्स उनके टूवर्ड्स रखते हो, क्योंकि आपका ऑब्सेशन मैंने देख लिया है। एंड आप अपने पर्सन को इमेजिन कीजिए ताकि, और उनका नाम रिसाइट कीजिए ताकि उनकी करंट एनर्जी के साथ हम कनेक्ट हो सके।
Ten of earth, queen of water in reverse, justice, high priestess, ten of fire, star, ace of fire, queen of air. Bottom of deck में है किंग ऑफ एयर, मैं ये भी ले रही हूँ। होप कर रही हूँ आपको कार्ड्स दिख रहे होंगे। मेरे व्यूअर्स, इन कार्ड्स के थ्रू आउट मैं इतना ज़रूर कह सकती हूँ, जो मुझे मैसेज मिल रहा है, आपके इस पर्सन पे मून बहुत रूल करता है। आपका ये पर्सन के बहुत मूड स्विंग्स होते होंगे, इनका मूड्स लगातार बदलता रहता होगा, ये कंसिस्टेंट नहीं होंगे अपने नेचर को लेकर। आपको इनकी नेचर अभी तक समझ में नहीं आई होगी, एग्जैक्टली ये पर्सन चाहता क्या है या क्या चाहती हैं। कईयों के तो पर्सन मुझे इस समय लगता है किसी लीगल केस में फंसे हुए हैं या इनको रिसेंटली कोई फाइन पे करना पड़ा होगा। यहाँ पर मैं ये बात देख पा रही हूँ। आपका ये पर्सन, अ, मानता है कि आप दोनों इस समय सेम पेज पे नहीं हो। ये पर्सन आपको बहुत ही आर्ग्यूमेंटिव मानता है, इसे लगता है बहुत आर्ग्यूमेंट करते हो। उन्हें ये लगता है कि आप काफ़ी माइंड गेम्स चलते हो। उन्हें ये लगता है कि आप दिखाते कुछ और हो पर आप इन द रियलिटी आप कुछ और हो, जिसकी वजह से इस पर्सन ने आपसे काफ़ी बातें छुपा रखी हैं। ये पर्सन काफ़ी हाइड एंड सीक करके चल रहा है और इसकी जो इंटेंशन है इस समय राइट नाउ मैं यही देख पा रही हूँ कि इसे घबराहट होती है। ये काफ़ी घबराता है आपसे या घबराती हैं। मुझे नहीं पता आपकी क्या पर्सनैलिटी है, I have no idea about your personality, but मैं कह सकती हूँ through this cards, through this reading, ये पर्सन आपसे बहुत घबराता है, ये घबराती है, चाहे इस, ये दिखाता हो या ना हो। हो सकता है ये बहुत कॉन्फिडेंस दिखाता हो आपको कि I am very confident person, but in the reality इसकी फटती है आपके सामने। इसने अपनी काफ़ी सारी इंफॉर्मेशन, स्पेसिफिकली पर्सनल इंफॉर्मेशन आपसे छुपा रखी है, क्योंकि इसे घबराहट है इस बात की कि अगर वो बातें आपको पता चल जाएंगी तो आपका रिलेशन पहले जैसा नहीं रहेगा। जो आप अटेंशन इस पर्सन को देते थे या देते हो वो आप देना बंद कर दोगे। ये पर्सन आपकी अटेंशन के लिए पागल है और इसे पता है, मैं ये कह सकती हूँ हंड्रेड परसेंट कि आप इसको लेकर पागल हो। ये हंड्रेड परसेंट श्योर है। अगर आप लोगों के बीच में बातचीत नहीं हो रही तो इसे ये पता है आप मूव ऑन नहीं करोगे, आप मूव ऑन कर ही नहीं सकते, आप इस पे स्टक हो। ये इस मामले पर हंड्रेड परसेंट श्योर है और इसलिए इतना कॉन्फिडेंट में है कि अगर ये आपसे कुछ समय बात नहीं भी करेगा तो भी काम चल जाएगा।
बट ये तो हो गया, कहते हैं ना एक सिक्के के दो पहलू होते हैं, तो एक साइड तो इसकी ये है, लेकिन दूसरी साइड पर इसे घबराहट भी है, क्योंकि इसे लगता है कि आप ऐसे पर्सन हो जो बहुत ही फायरी हो। उसे लगता है कि आपके अंदर एक ऐसा चार्म है, ऐसा अट्रैक्शन है, कोई भी पर्सन आपको अप्रोच कर सकता है एनी टाइम। तो ये घबराहट इस पर्सन को रहती है। मुझे लगता है कि इस पर्सन ने आपको पहले जस्टिस नहीं दिया था और शायद इसके फ्रेंड सर्कल ने इसको ये बात समझाई है कि आपके साथ इसने गलत तरीके से बिहेव किया है, इसे किसी ने समझाया है। I just feel like that कि इस पर्सन को कोई पर्सन advice दे रहा है जो इसे ओल्डर देन है। आपके पर्सन को किसी ने advice दी है और समझाया है कि उसने आपके टूवर्ड्स गलत एक्शन लिया है, जिसको भी आपका रिलेशन मालूम होगा, और अगर नहीं भी मालूम है तो इसने किसी न किसी पर्सन से इनडायरेक्टली वे में advice ली है और समझाया गया है कि आपके टूवर्ड्स जो भी एक्शन अब तक लिया गया है वो टोटली रॉन्ग है, लेकिन आप दोनों में से एक पर्सन इस रिलेशन को हाइड रखना चाहता है, कहते हैं ना छुपा कर रखना चाहता है, लोगों को अभी नहीं बताना चाहता, ऑफिशियल नहीं करना चाहता। ये पर्सन नॉन कमिटल लग रहा है मुझे, आपका पर्सन ये अभी कमिटमेंट नहीं देना चाहता आपको। मैं यहाँ पे जस्टिस को क्लैरिफाई करना चाहूंगी, जो सिक्स ऑफ एयर ने क्लैरिफाई किया जस्टिस को। तो ये पर्सन आपके टूवर्ड्स आना तो चाहता है, और but the problem is that इसकी सराउंडिंग बहुत खराब है इस समय, जो मैं देख पा रही हूँ। आपका ये पर्सन बहुत एनिमी से घिरा हुआ है, आपके ये पर्सन को एनिमी से रिलेटेड बहुत बड़ी प्रॉब्लम हुई हुई है, जिसकी, जिसको इस समय ये डील नहीं कर पा रहा। इस समय मुझे लगता है आपका पर्सन बहुत ही ज्यादा अकेलापन महसूस कर रहा है। क्वीन ऑफ वाटर रिवर्स में आए, मैं उसे क्लैरिफाई करना चाहूंगी। कॉल कहा था ना मैंने आपको, ये पर्सन आपके टुवर्ड्स आना चाहता है, इनिशिएट लेना चाहता है। देखो कॉल आई है तो यस, ये पर्सन आपसे बात करना चाहता है। इसके मन में ट्वेंटी फोर सेवन इस बात को लेकर एक क्यूरियोसिटी है कि अगर ये आपको कॉल करता है तो आप क्या एक्शन लोगे। तो ये पर्सन इनिशिएट तो लेना चाहता है, मैं हंड्रेड परसेंट श्योर हूँ इस समय राइट नाउ। हाई प्रीस्टेस आए, मैं उसे क्लैरिफाई करना चाहूंगी। इसकी काफी सीक्रेटिव एनर्जी है। एक ऐसा पर्सन जो अपने इमोशन को जल्दी बताता नहीं है, इसने आपको जल्दी ये भी नहीं बताया होगा ये कितना हाईली अट्रैक्टेड है आपसे, लेकिन ये पर्सन बहुत ऑब्सेस्ड है आपसे। एक्चुअली ये पर्सन वो है जो फीलिंग्स रखता है आपके टुवर्ड्स, लेकिन आपको ही नहीं बताना चाहता। ये इसको होता है कि मैं इसको नहीं, इसको ना पता चल जाए कि भाई मैं इसको कितना पसंद करता हूँ, कितना पैशनेट हूँ, इसको ना पता चल जाए कि मुझे इसकी जरूरत है, इसको मेरी जरूरत होनी चाहिए। आपका पर्सन ऐसा है। परमात्मा गाइड करें। यहाँ पे हाई प्रीस्टेस क्यों आए? पेज ऑफ फायर, ये पर्सन आपसे एक तरह का अट्रैक्शन महसूस करता है जो आप इसके टुवर्ड्स करते हो। अगर आप इस पर्सन को लेकर पैशन रखते हो, ऑब्सेशन रखते हो, तो ये कार्ड जस्टिफाई करता है कि ये भी पर्सन आपके टुवर्ड्स वैसा ही फील करता है। आप मिरर करो एक दूसरे को। आप लोगों में ऑनेस्टली बोलूँ, माइंड मत कीजिएगा, आप लोगों में मुझे इमोशनल फीलिंग्स कम, फिजिकल इंटीमेसी और फिजिकल अट्रैक्शन ज़्यादा नजर आता है। आप, आपका भी उनकी तरफ और उनका भी आपकी तरफ। आपका जो ये रिलेशन मुझे नजर आता है वो फिजिकली बेस्ड ज़्यादा है रेदर देन इमोशनल बेस्ड, और यही आपको एक पुल का काम कर रहा है, आप लोगों के बीच में ब्रिज का काम कर रहा है। एक ऐसी तार आप दोनों के बीच में जुड़ी हुई है फिजिकल अट्रैक्शन की जो अनबियरेबल है, जिसे अगर ये, अगर ये पर्सन आपसे दूर भी हो गया ना, या आप इससे दूर हो गए हो, आप दोनों एक दूसरे के बगैर नहीं रह सकते, आप दोनों ही एक दूसरे की ज़रूरत हो। यहाँ पे टेन ऑफ फायर आया, मैं उसे भी क्लैरिफाई करना चाहूँगी। फॉर्च्यून ऑफ व्हील, ओके, इसे भी मैं क्लैरिफाई करना चाहूँगी। टेन नंबर आप लोगों पे बहुत रूल करता है भाई, यानी कि दस तारीख इंपॉर्टेंट है आपके लिए, ये आपका लाइफ पाथ नंबर हो सकता है, आपका या आपके पर्सन का। सिक्स ऑफ वाटर ने क्लैरिफाई किया है फॉर्च्यून ऑफ व्हील को। इस पर्सन को लगता है कि इसके साथ डेस्टिनी बहुत प्ले रोल करती है, इसकी किस्मत इसका साथ नहीं देती है। आपके इस रिलेशनशिप में ना मुझे लगता है कि आप दोनों की गलती से कम आप लोगों का भाग्य आपका साथ नहीं दे रहा है, आपके ग्रह आपके साथ नहीं दे रहे हैं। तो इस पर्सन को लगता है कि इसके साथ डेस्टिनी बहुत प्ले रोल करती है, डेस्टिनी बार बार इसका इम्तिहान लेती है जिसमें ये सक्सेसफुल नहीं हो पाता। या हो सकता है आपको लगता हो, हो सकता है आपके जब सर्कमस्टेंसेस अच्छे हों तो आपकी इस पर्सन से बात बंद हो जाती हो, और जब आप दोनों की बात शुरू होती हो तो आपके आसपास की सराउंडिंग खराब हो जाती हो। तो आप लोगों के इस रिलेशनशिप में बाहर की सराउंडिंग बहुत ही प्ले इंपॉर्टेंट रोल कर रही है और जिसकी वजह से भी आपको दिक्कत हो रही है। मैं देख पा रही हूँ आपका ये पर्सन बहुत सारी प्रॉब्लम्स को डील कर रहा है इस समय राइट नाउ। हो सकता है डिवोर्स प्रोसेस हो, अगर आप किसी मैरिड मैन से डील कर रहे हो, कुछ भी ये बात रेजोनेट होगी, नहीं तो फाइन तो पे किया होगा रिसेंटली, इतना मैं हंड्रेड परसेंट श्योर हूँ। आपके पर्सन ने या आपने इस समय रिसेंटली कोई फाइन पे किया होगा या नियर फ्यूचर आप करने वाले हो। आगे देखते हैं भाई आपके पर्सन आपके टूवर्ड्स कैसी फीलिंग्स रखते हैं। टाइम हैज कम, कहा ना मैंने कि ये आपके टूवर्ड्स एक्शन लेना चाहते हैं, तो ये कह रहे हैं कि टाइम आ चुका है, तो ये इनिशिएट लेना चाहते हैं आपके टूवर्ड्स, इनके मन में ये फीलिंग्स है इस समय। I can't change for anyone, तो ये पर्सन शायद एक ऐसा एटीट्यूड रखता है, इस समय रखा हुआ है एरोगेंसी का, कि ये कह रहा है कि मैं किसी के लिए बदलना नहीं चाहता। हो सकता है इसकी वजह से आपके रिलेशन में प्रॉब्लम हुई हो। तो ये पर्सन काफ़ी एरोगेंट है जो आपका पर्सन है, इसे पता है ये गलती करता है लेकिन शायद मानना नहीं। और मैं तो कहा आपने अपने आप को बदला इसके लिए, इसने नहीं बदला। ट्रू लवर, तो ये पर्सन भाई आपका ट्रू लवर है, ये आपको मानता है, क्यों म्यूचुअल फीलिंग्स तो यहाँ पर है। आगे देखते हैं।
तो ये श्योरिटी है कि ट्रू लव तो है आप दोनों के बीच में। I appreciate you behind your back, तो ये पर्सन आपकी तारीफ करता है भाई पीठ पीछे। अगर ये शो नहीं भी करता ना कि ये आपके टुवर्ड्स फीलिंग्स रखता है, पीछे तो ये कहता है आपको, आपको परफेक्ट मानता है। You come into my dream, हो सकता है आप साइकिक हो, क्योंकि मुझे फील हो रहा है आप साइकिक हो सकते हो, तो आपके सपने में ही आपके पर्सन आते हो। फाइव डी डिमेंशन से एक दूसरे के साथ कनेक्टेड हो, तो आप ड्रीम्स के थ्रू एक दूसरे से जुड़े हुए हो। अगर आप लोगों की बातचीत बंद भी हो रखी है तो भी आप मान के चलिए आप एक दूसरे की लाइफ पर इंपैक्ट कर रहे हो, माइंड पर इंपैक्ट कर रहे हो। सेपरेशन इज किलिंग मी, आपका पर्सन कह रहा है ये सेपरेशन उसके बर्दाश्त से बाहर है। आपका तो था ही, मैंने आपको पहले ही कहा था, आपके पर्सन के लिए भी ये सेपरेशन किलिंग का काम कर रहा है। तो म्यूचुअल फीलिंग्स हैं भाई, आप खुद ही देख रहे हो, आपके सामने ही मैं कार्ड निकाल रही हूँ। अवॉइडेंस, तो यस ये पर्सन अवॉइड कर रहा है आपसे बात करना, बात करनी है इसे, अवॉइड कर रहा है ये। यू एक्सपेक्ट टू मच, लगता है आप कुछ बात बोलते हो कि जो शायद इन्होंने आपकी टूवर्ड सही इनिशिएट नहीं लिया, तो उन्हें लगता है आप उनसे बहुत ज़्यादा एक्सपेक्टेशन रखते हो जो शायद आपको नहीं रखनी चाहिए। ओके, एक दो कार्ड आगे, दोनों ही कार्ड ले रही हूँ मैं। यू आर सो ब्लंट, देख लीजिए आर्ग्यूमेंट बोला था मैंने, ये पर्सन मानता है आप आर्ग्यूमेंट करते हो और यहाँ पे ब्लंट कह रहा है कि आप मुंह पे बोल देते हो, तो शायद ये भी प्रॉब्लम है। हो सकता है आप इनको मुंह पे कह देते हो कि आप वो आपके टुवर्ड सही इनिशिएट नहीं लेते, वो जो कि राइट बात है। Can I see your phone, तो ये पर्सन थोड़ा आप पे ट्रस्ट इशू रख के बैठा हुआ है या आप चेक करना चाहते हो, तो आप दोनों में से कोई एक पर्सन एक दूसरे का फ़ोन देखना चाहते हो। तो ये पर्सन की आपके म्यूचुअल फीलिंग्स तो नज़र आ ही रही हैं। आप, आप भी अगर अपने पर्सन को लेकर अच्छी फीलिंग्स रखते हो, लव रखते हो, तो ये पर्सन भी आपके टुवर्ड्स रखता है, बट शायद अवॉइडेंस करने की कोशिश कर रहा है, दिखावा करने की कोशिश कर रहा है। I would like to take one more message आपके पर्सन की हिडन फीलिंग्स का। उनके मन में ऐसा क्या है जो उन्होंने आपको नहीं बताया या नहीं बताना चाहते, लेकिन आज हम पता लगा लेंगे। गाइड करें एंजल्स पर्सन की। I want to pursue, nothing is going to stop me, expect soon a lot of action. तो ये पर्सन की हिडन फीलिंग है जो मैंने आपको बता दी है। ये पर्सन आपके टुवर्ड्स आना चाहता है और कह रहा है expect soon lot of action. और यहाँ पे भी ये भी, ये दोनों कार्ड क्लैरिटी दे रहे हैं, मैं इस दोनों को ले रही हूँ।
See this, expect soon a lot of action आपके सामने है। Nothing is going to stop me, वो कह रहे हैं टाइम हैज कम। और एक और आया था भाई, मैं वो भी आपको बता देती हूँ, याद हुआ है आपको? एक सेकेंड, एक second, this one, see this call. तो ये थी म्यूचुअल फीलिंग्स आपके पर्सन की, जो आपको उन्होंने अब तक नहीं बताई, जो आज हमने पता लगा ली है। मैं कार्ड्स ठीक कर देती हूँ। आई होप ये reading आपके साथ रेजोनेट हुई होगी, और अगर ये वीडियो आपको पसंद आती है, ये reading आपको पसंद आती है तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब।